Realme P1 Speed Indian market में लॉन्च हो चुका है, उसके क्या रीजन है कि आपको वो फोन बाय करना चाहिए और क्या ऐसे रीजंस है कि जिनके कारण जो है आपको वो फोन जो है बिल्कुल भी बाय नहीं करना चाहिए। गाइस डिटेल में बात करने वाले हैं इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को जरूर से लाइक और शेयर करना मत भूलना। तो गाइस आपको बता दूं कि कुछ ऐसे रीजन है कि आपको वो फोन बहुत अच्छा लगेगा और उस रीजन के कारण आप जो है फोन को परचेस करोगे। डेफिनेटली वो पॉइंट्स आपको मैं बताने वाला हूं कि क्या-क्या ऐसे रीजन हैं, लेकिन कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जो कि आपको दिखेंगे नहीं, लेकिन हाँ वो एक लॉजिकल पॉइंट है और उस रीजन के कारण आपको जो है फोन को परचेज नहीं करना चाहिए। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं कि रीजन टू बाय, क्या ऐसे रीजंस हैं कि इस फोन को जो है बाय करना चाहिए। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं इस फोन के डिजाइन एंड परफॉर्मेंस के बारे में। इस फोन का जो डिजाइन है, पहला जो यहाँ पे रीजन बनता है बाय करने का, वो इसका जो डिजाइन है वो काफी इंटरेस्टिंग डिजाइन है। नो डाउट यहाँ पे आपको उनको अच्छा दिख रहा है ये डिजाइन, और यहाँ पर जो है एक अच्छा परफॉर्मेंस भी आपको जो है देखने को मिल जाएगा। डिजाइन वाइज में ये पूरे नंबर मिलते हैं, मतलब ज्यादा फर्क नहीं है हालांकि Realme P1 से P1 Speed के अंदर, लेकिन हाँ एक स्टैंडर्ड डिजाइन है, Realme का डिजाइन है, डिजाइन में हमें कोई कंप्लेन आपको देखने को नहीं मिलेगी। सेकंड पॉइंट के बारे में बात करते हैं, वो है इस फोन का परफॉर्मेंस। गाइस यहाँ पे चिपसेट यूज किया गया है मीडियाटेक का 7300 एनर्जी वाला चिपसेट। एनर्जी से यहाँ पे मतलब पता लग जाता है कि ये फोन जो है ना एक अच्छा परफॉर्मेंस है डेफिनेटली प्रोवाइड करेगा। जैसे कि इस फोन का नाम है RealmeP1Speed, उस अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर परफॉर्मेंस भी जो है एक एनर्जेटिक वाला दिया गया है, जिससे कि आपको यहाँ पे परफॉर्मेंस में तो कोई कमी देखने को नहीं मिलेगी। ये तो रीजन बनता है इस फोन को बाय करने के लिए। नेक्स्ट रीजन के बारे में बात करते हैं तो गाइज वो है इसकी आईपी रेटिंग। यहाँ पर आपको मिलता है IP65 का जो है यहाँ पे प्रोटेक्शन देखने को मिलता है इस RealmeP1Speed के अंदर। नो डाउट गाइज यहाँ पर आपको जो परफॉर्मेंस है ना वो डेफिनेटली आपको एक अच्छा देखने को मिल जाएगा। मतलब यहाँ पे प्रोटेक्शन के लिए आपको IP65 देखने को मिलता है, वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंस है, आपको कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी यहाँ पे। ओवरऑल जो है यहाँ पे आईपी रेटिंग साथ में जो है एक स्टैंडर्ड एक अच्छा आपको जो है परफॉर्मेंस आईपी रेटिंग का देखने को मिल जाता है। एंड गाइज नेक्स्ट बात करते हैं इस फोन की डिस्प्ले क्वालिटी के बारे में। आपको मिलता है यहाँ पे एक स्टैंडर्ड डिस्प्ले साइज जो कि है 6.67 इंच का डिस्प्ले साइज, जो कि है एमोलेड स्क्रीन के साथ में, और आपको मिलता है यहाँ पे 120 हर्ट्ज का fast screen refresh rate. No doubt एक अच्छा आपको जो है परफॉर्मेंस डिस्प्ले क्वालिटी का भी जो है देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट रीजन बात करते हैं कि इस फोन का क्या रीजन है कि हमें जो है इस फोन को बाय करना चाहिए। इस फोन का under display fingerprint sensor. Guys यहां पर आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है, हालांकि RealmeP1 के कंपैरिजन में वहां पर भी अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, लेकिन हाँ एक स्टैंडर्ड मतलब एक अच्छा परफॉर्मेंस जो डेफिनेटली प्रोवाइड करता है अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर। तो नेक्स्ट रीजन बनता है इसका अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर, जो कि आपको जो है ये मतलब बुलाता है कि हाँ इसमें एक अच्छा एडवांटेज फीचर है, तो आप जो है इसको बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट रीजन के बारे में बात करते हैं तो वो है इसकी फोन की बैटरी परफॉर्मेंस। 5000 एमएच की आपको बैटरी देखने को मिलती है, जो कि फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है 45 वॉट चार्जिंग के साथ में। तो ये भी जो है एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है जहां पर आपको RealmeP1Speed बुलाता है कि हाँ मुझे परचेस करो, मतलब मैं एक एडवांटेज आपको जो है दे रहा हूं।
लेकिन गाइस ये तो है यहाँ पे रीजन टू बाय कि क्यों हमें जो है ये फोन को परचेज करना चाहिए, और क्या ऐसे रीजन है कि हमें RealmeP1Speed की तरफ जो है देखना भी नहीं चाहिए। सबसे बड़ा पॉइंट जो है ना, अगर आप ऑलरेडी यूज कर रहे हो ना RealmeP1 को, तो मैं आपको बोलूंगा कि आप इस फोन को मतलब नाम भी मत सुनना इस फोन का। उसका रीजन क्या है, सिर्फ और सिर्फ हल्का सा जो है इंप्रूवमेंट किया गया है। अगर आप RealmeP1 use कर रहे हो तो देखो हल्का सा इंप्रूवमेंट किया गया है, सिर्फ एनर्जेटिक परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल रहा है। इसके अलावा जो है लगभग आपको ये फोन जो है सेम देखने को मिलेगा। Realme P1 versus P1 Speed का हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, अगर आपको देखना है तो आई बटन पे आपको लिंक दे दूंगा। लेकिन हाँ, जो मेन डिफरेंस है ना वो सिर्फ और सिर्फ परफॉर्मेंस का ही आपको फर्क देखने को मिलता है। सेकंड पॉइंट के बारे में बात करते हैं कि इस फोन को क्यों परचेज नहीं करना चाहिए, वो है इस फोन का कैमरा, जो कि है 50 एमपी के साथ में। मतलब यहां पर कोई कैमरा अपग्रेड नहीं किया गया है पुराने वाले फोन के कंपैरिजन में। डुअल कैमरा सेटअप है, 50 एमपी का जो है प्राइमरी सेंसर है एंड 2 एमपी का जो है सेकेंडरी कैमरा है। तो वहां पर कोई ज्यादा अपग्रेडेशन आपको देखने को नहीं मिलता है। तो मतलब लॉजिक नहीं बनता है कि यार अपग्रेड नाम तो अपग्रेड है, लेकिन वहां पे कैमरा परफॉर्मेंस जो है बिल्कुल सिमिलर है, तो यहां पर जो है कोई लॉजिक पॉइंट ऐसा नहीं बनता है। तो डेफिनेटली आपको जो है यहां पर इस कैमरे को लेके जो है मतलब इसको देखना भी नहीं चाहिए। नेक्स्ट रीजन के बारे में बात करते हैं तो गाइस वो है इस फोन का प्राइस रेंज 15999। मुझे लगता है कि थोड़ा सा ज्यादा है, थोड़ा सा ज्यादा है इस फोन का प्राइस। अगर यहां पर और इंटरेस्टिंग होता ना तो RealmeP1Speed जो है मार्केट में दिवाली सीजन के अंदर जो है धूम मचा सकता था, क्योंकि कंपटीशन भी जो है एक स्ट्रॉन्ग खड़ा है और लगभग सिमिलर प्राइस में ही है। तो मुझे बताना आपकी आपका क्या मानना है इन सभी पॉइंट्स के बारे में, क्या रीजन टू बाय में कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर रीजन नॉट टू बाय के अंदर जो है कुछ चेंजेस करने चाहिए, मुझे बताना जरूर से कमेंट सेक्शन में। जो भी आपके माइंड में हो आप मुझे जरूर से कमेंट करके बता देना। और अगर सब्सक्राइब नहीं किया अब तक मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट्स देखने को मिलते रहेंगे। इतने तक के वीडियो में देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। मिलते हैं ऐसे किसी अगले वीडियो में।